कि मेरा नाम मुहम्मद इजाज है मैं गोरा बजा निवासी हूँ मेरा माकान नई मस्जिद गोरा बजार के पास है यहाँ जमाने से लगबग धाई से तीन साल हो गया है यहाँ यही रवईया है रोड बनती नहीं है धूल उड़ती रहती है कितना भी काओ कि पानी डाले पानी किसी को डालना नहीं है धूल उड़ा करती है हमारे घर के पीछे वाले रूम में आगे तो बाती ना कीजिए पीछे वाले रूम में अंदर तक धूल है कितना भी आप एंटी डेस्ट्पेंट लगाएं कुछ भी लगाएं कोई काम नहीं कर रहा इतना ज्यादा दिक्कत है कि हम क्या बता हैं धरना हुआ तीन चार बार गे पूर्णे मसी रास्तों कोई मतलब किसी को कोई दिक्कत गोरा बजाल वाले मर जाए जी जाए कोई मतलब किसी को कोई मतलब नहीं किसी को देख लीजिये अब जो है वो तो रिजर्ड बताएगा उसमें कहना क्या है हमारा नम आइस मुंमद है तीन साल से मामला चल ला और यह परेशानी की दर कोई काम नहीं करती है मित्वी पढ़ी रहती है गित्वी पढ़ी रहती है जाम लगता है और तपलाई के लिए हम लोग पितना परेशान हो गए तो अब हुआ है अधीती सिंग है यहां तीन-चार बार धरना भी दिया गया काम कभी चलता कभी रुक जाता है अब बहुत परेशान है नगरपालका कभी आती नहीं पूर्मा पॉडमा सिरीवास्तो नहीं एक बार आई है उसके बाद नहीं आई इसके बार कभी चक्कन नहीं कभी चकन है गोरा बजार तो लगा ही नहीं यहीं फिरोज गांधी में रहती है अधिया बिलकुल होते हैं इसलिक आदमी गिर गए और चोटे ट्रक भी पढ़ लग गए वहां आगे कुमार एजन्सिक सामने कि इन चार बार ट्रक बदल गिर गए और आदमी के चोटे बहुत लग गई है कि अार भार बार ट्रक लगण अजे यहे टूब को ले गिरोगा है कि यह लगे कि अफ्ड कोट प्राद बड़ बढ़के के भीज़ का यह बढ़ग एज़ गुए कि अफ्छेश के दिल्मार बदल होते है वबदमी कि आपका हनीप नाम है मेरा जो यह कारी करम तो सड़क का जो है महीनों बंद रहता है लश्टम पठम तुचादनी गिट्टी उट्टी डाल देते हैं उसके बाद में पानी बरसता तो यहां लगा रहता है और रोड इतना जार में रहता है इतनी परिष्ञानी लोगों के घराना जाना दूबर हो जाता है चलाए तें अब बागी चलते हो राज 6-8-8 महिना से क William upad 10 महीन इट both पहले और यहां परोने उनसे लोगों कुछ कहा और गागे बहुत जल्दी हो जाया कि दस पांदा लोगे हुआ नहीं कुछ दो है कि अगा कि